मेरा नमस्कार सबको मेरा प्रणाव आज उत्राखंड में आखे मुझे बहुत अच्छा लग रहा है उत्राखंड को हम देव भूमी मानते हैं भगवान ने उत्राखंड को देने में कोई कसर नहीं छोड़ी भगवान ने सब कुछ दिया उत्राखंड में नदिया हैं, पहाड हैं पेड हैं, वनस्पती हैं, जड़ी बूतिया हैं उत्राखंड में महंती लोग हैं, अच्छे लोग हैं, इमानदार लोग हैं लेकिन उत्राखंड के नेताओं ने और उत्राखंड के पार्टियों ने उत्राखंड को बर्बाद करने में कोई कसर ही चुछ आज उत्राखंड के अंदर दो पार्टी आए तो जैसे चक्की होती है चक्की के दो पार्ट होते हैं उन चक्की के दो पार्टों के अंदर दाने पिस्ते हैं ऐसे इन दो पार्टियों के बीच में उत्राखंड और उत्राखंड की जनता पिस रही है पिछले 20 साल से इन दोनों पार्टियों ने बड़ी अच्छी सेटिंग कर रखी है बड़ी अच्छी सहमती बना रखी है आपस में और बड़े तरीके से हैं सिस्टेमाटिक आप 2000 से उठा के देख लो एक बार तुम एक बार हम एक बार तुम एक बार हम एक बार तुम लुटो एक बार हम अभी हम देख रहे हैं कि सत्ताधारी पार्टी के पास सीम ही नहीं है एक बनता है फिर सत्ताधारी पार्टी को लगता है नहीं ये भी निकम्मा फिर दूसरे को बनाते हैं फिर कहते हैं नहीं ये भी निकम्मा में ख्याल से 70 साल के भारत के दियाज में ये पहली बार हो रहा होगा कि कोई अपनी पार्टी खुद ही कहती है कि हमारा सीम बिकार है वैसे तो अपोजिशन वाले कहते हैं वह यह पार्टी खराब है यह सीम खराब है यह तो खुद ही कह रहे हैं कि हमारा सीम खराब है इसको बदल रहे हैं फिर दूसरे को भी कहते हैं यह भी खराब है इसको भी बदल रहे हैं तो वहाँ पे CM की लड़ाई चल रहे हों कि है CM नहीं है फिर विपक्ष है विपक्ष के पास नेता नहीं है वहाँ पे विपक्ष का नेता बुचुनने के लिए पिछले महीने बर से दिल्ली के अंदर चक्कर काटे जा रहे हैं उत्राखंड की जनता के विकास के बारे में कौन सोचेगा क्या इन दोनों पार्टियों में से किसी भी पार्टी को उत्राखंड की जनता की चिंता है उत्राखंड की जनता के बारे में कौन सोचेगा उत्राखंड के विकास के बारे में कौन सोचेगा इन दोनों पार्टियों कोई परवा नहीं है, दोनों पार्टियां केवल सत्ता की लड़ाई लड़ रही है, कुर्सी की लड़ाई लड़ रही है, अज इतनी महंगाई हो गई है, एक आम आदमी को अपना परिवार चलाना मुश्किल होता जा रहा है, हर चीज महंगी होती जा रही है, जैसा अभी किमेरल साब ने कहा किसी भी परिवार में चले जाओ सबसे ज़्यादा दुखी कौन है, खास कर महिलाई है, क्यों? आदमी कमाता है, कमा के महिने के अंत में अपने घर में अपनी धर्म पत्नी को मा को बहन को लाके पैसे उसके हाथ में रख देता है, फिर पूरा महिने का ख खर्चा तो बिचारी महिला को चलाना पड़ता है, आंदनी बढ़नी रही, खर्चे बढ़ते जा रही है, महंगाई बढ़ती जा रही है, मेरा ये कहना है कि उत्राखंड जो कि बिजली बनाता है, जो कि दूसरे राज्यों को बिजली देता है, दूसरे राज्यों को बिज बिजली इतनी महंगी क्यों मिलती है, क्या कभी किसी भी सरकार ने उतरा खंड वासियों को फ्री में बिजली या सस्ती बिजली देने के बारे में सोचा, नहीं सोचा, उनके बएस टाइम ही नहीं है, वो तो अपनी सप्ता की लड़ाई में लगे हुए, जब तेरी बांद बन में बिजली दी जाये, किया गया था कि नहीं किया उनको फ्री में आज तक बिजली मिली उनको भी बिजली नहीं दी, जो उनको वादा था उनको भी बिजली फ्री में नहीं दी, कुछ दिन पहले, अभी चार-पांच दिन पहले, मैंने टीवी में सुना कि उत्राखंड के बिजली मंत्री ने अलान किया कि हम 100 उनिट बिजली फ्री देंगे और 100 से 200 उनिट बिजली हाफ रेग देंगे मुझे बहुत अच्छा लगा कि उत्राखंड के लोगों को कुछ तो फाइदा होगा लेकि मैं सोच रहा था कि चुनाव के छे महीने पहले ये वादा कर रहे हैं ये अपने वादे पे टिकेंगे, नी टिकेंगे इनके एक बहुत बड़े नेता ने एक बार एक कमेंट किया था जब उनसे पूछा गया जी आपने का था 15-15 लाख रुपे देंगे बोलिये तो चुनावी जुमला होता है तो जब उन्होंने एलान किया कि 100 यूनिट बिजली फ्री देंगे तो मेरे मन में एक शंका थी, एक खुशी भी थी, एक शंका भी थी कि पता नहीं ये पूरी करेंगे नहीं करेंगे मेरी शंका 24 गंटे में पूर उसका निवारन हो गए उसके 24 गंटे के अंदर यहां के मुख्य मंतरी ने क्या दिया ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है हम बिजली मुफ्त नहीं देने वाले तो आपको 6 महिने का इंतिजार भी नहीं करना पड़ा उन्होंने खोदी क्या दिया यह चुनावी जुमला था हम बिजली फ्री नहीं देने वाले दिल्ली में उत्राखंड के बहुत लोग रहते है मुझे तो लगता है शायद उत्राखंड के हर परिवार से या तो कोई दिल्ली में रहता होगा या दोस्त होगा या रिष्टेदार होगा लगबग हर परिवार का कुछ ना कुछ दिल्ली से रिष्टा जरूर है और जब आपस में दिल्ली से उत्राखंड के जो निवासी हैं दिल्ली में रहते हैं, वो आते हैं वापस चर्चा करते हैं, फोन पे बात होती है, तो वो बताते हैं कि दिल्ली में किस तरह से विकास हो रहा है, जो काम सतर साल में सारी पार्टियां मिलके देश के किसी भी कोने में नहीं कर पाई, वो काम आज दिल्ली के अंदर हो रहे हैं, स्कूल बन रहे हैं, स्पताल बन रहे हैं, सड़के बन रहे हैं, पानी, बिजली, हर क्षेत्र के अंदर दिल्ली के अंदर विकास हो रहा है अब उत्राखंड वासी भी चाते हैं कि वैसा ही विकास दिल्ली का जैसा हो रहा है वैसा इविकास, यहाँ भी स्कूल अच्छे होने चाहिए, यहाँ भी अस्पताल अच्छे होने चाहिए, सभी उत्राखंड वासी चाहते हैं, और अब उत्राखंड के लोग मन बना चुके हैं, कि उत्राखंड के अंदर आम आदमी पार्टी की सरकार लाने हैं, तो मैं उत्र खंड के लोगों को भरोसा दिलाना चाहता हूं कि जितने काम अच्छे काम दिल्ली में हुए वो तो करेंगे ही करेंगे स्कूल भी अच्छे बनाएंगे, स्पताल भी अच्छे बनाएंगे, बिजली भी अच्छी करेंगे, पानी भी अच्छा करेंगे, यहाँ पर खेती भी अच्छी करेंगे, कानून विवस्ता भी, और भी खूब सारे अच्छे काम करेंगे आज मैं खासकर बिजली के ख्षेत्र में चार बातों की गारंटी दे के जा रहा हूँ और मैं ये बता दू हमारा मैं जो कहता हूँ वो चुनावी जुमला नहीं होता केजरीवाल जो कहता है वो करता है आज जो मैं कह रहा हूँ वो केजरीवाल की गारंटी है चार बातों की गारंटी दे रहो हूं मैं बिजली के क्षित्र में ये हमारी पहली गारंटी है पहली गारंटी का मतलब अगले महीने फिर आउंगा एक और बात करने के लिए फिर उसके अगले महीने फिर आउंगा एक और बात करने के लिए आज बिजली के ख्षेत्र में चार बातों की गारंटी देखे जा रहा हूँ पहली चीज जैसे दिल्ली में करके दिखाया वैसे ही उत्राखंड के अंदर हमारी सरकार बनेगी 300 यूनिट बिजली तक हर परिवार को मुफ्त बिजली दी जाएगे दिल्ली में 200 यूनिट बिजली मुफ्त मिलती है 200 से 400 यूनिट के बीच में हाफ मिलती है हाफ रेट पे तो यहाँ पर इसके लिए हमने एक अलग वो कर लिया कि अवरेज करके 300 यूनिट वो हाफ वाला कॉंसेप्ट नहीं रखा 300 यूनिट फ्लाट तेन सो यूनिट तक हर परिवार को मुफ्त बिचली दी जाएगी दूसरी बात ऐसे पिछले कई महिनों से हमारे कारे करता गांगां जा रहे हैं घर-गर जा रहे हैं ऐसे कई परिवार देखने को मिले ऐसे कई बिल देखने को मिले कि लोगों के गलत बिल आए हूए है और कई बार होता है कि जानभूज के गलत भेजे जाते हैं 60,000 का बिल भेज दिया अब वो बिचारा जब ठीक कराने जाता है तो इसको कहते है 10,000 दे दे तेरा बिल माफ कर दे होता है ना के पैर जबर्दस्ति के जुटे बिल बेजे जाते हैं अब विचारे चक्कर काट रहा है चक्कर पे चक्कर काट रहा है इतने बड़े स्थर के उपर गलत बिल आये हुए है कि उनको अगर ठीक करने के लिए सारी मशीनरी भी लगानी पड़े तो वो कम पड़ जाएगी तो दूसरी बात पुराने बिल माफ किये जाएंगे पुराने बिल नहीं देने पड़ेंगे एक नए सीरे से शुरुवात की जाएगी तीसरी चीज कोई पावर कट नहीं लगेगा दिल्ली में करके दिखाया हमने उत्राखंड में 24 घंटे बिजली देंगे फ्री बिजली का ये मतलब नहीं है कि बिजली कम देंगे पूरी बिजली देंगे 24 घंटे बिजली देंगे मुफ्त बिजली देंगे दिल्ली में जब मैं मुख्यमंत्री बना 2015 में जब दूसरी बार हमारी सरकार बनी थी दिल्ली में 70-88 घंटे के पावर कट लगते थे। बहुत बुरा हाल था दिल्ली के अंदर, इतने पावर कट लगते थे। मुख्य मंत्री बनने के बाद मैंने और मेरे मंत्रियों ने और मेरे विधायकों ने गली-गली जा जाके महले महले में जा जाके तारें बदलवाई, ट्रांसफॉर्मर बदलवाई, खड़े होके जैसे अपने घर का काम कराते हैं ना जब घर की वैसे खड़े हो कि हमने transformer change करवाई, तारे change करवाई, replace कराई और आज दिल्ली के अंदर 24 घंटे बिजली है, लोगों ने inverter इस्तिमाल करने बंद कर दिया, generator इस्तिमाल करने बंद कर दिया उत्राखंड में भी बिजली की कमी नहीं है, उत्राखंड में बिजली बहुत है, है की नहीं है, उत्राखंड तो दूसरों को बिजली देता है, फिर भी बिजली के पावर कट लगते हैं, क्यों लगते हैं, तो उत्राखंड में कोई पावर कट नहीं होगा, ये तीसरी बात ह किसानों को उत्राखंड के किसानों को मुफ्त बिजली दी जाएगी आज एक किसान बिचारा गरीब आदमी है, सबसे गरीब आदमी है और उस किसान से भी हम बिजली के पैसे लेते हैं अगर उसको थोड़ी सी हम सहूलियत दे देंगे तो उसकी जेव में थोड़े से पैसे आजाएंगे, उसकी जेव में थोड़े से पैसे आएंगे तो अपने बच्चों को और अच्छे तरह पाल लेगा, तो चौती बात किसानों की बिजली, खेती की बिजली मुफ्त की जाएगी, आज ये बिजली के खेत्रे में हमारी पहली गारंटी है चार बातों की मैं गारंटी दे रहा हूँ हमारी सरकार बनने के बाद पहली कलम से आपकी तीन सो यूनिट बिजली मुफ्त कर दी जाएगी मैं ऐसे भी ने कह रहा कि सरकार बनने के पांच साल के बाद चुनाव के टाइम हमारे को याद आएगा हमारा किये जाएंगे, 24 घंटे बिजली करने के लिए समय लगेगा, 3-4 साल लगेंगे, सारा नेटवर्क जो है, इसमें जितनी कमिया है, ट्रांसफार्मर बदलने हैं, यह वो है, पुराना नेटवर्क है, इसको ठीक करने में समय लगेगा, उसके वो भी करेंगे, लेकिन 3-4 साल के बाद उत्राखंड के हर व्यक्ति को खुशी होगी, हर परिवार को खुशी होगी, लेकिन सबसे ज़्यादा खुशी उत्राखंड की महिलाओं को होगी, जैसा मैंने कहा कि एक महिला को सबसे ज़्यादा बरदास्त करना बढ़ता अगर पहंगाई होती है, शुक्री अगर आपके कोई प्रश्न है तो वह भाई साब ने बड़ा अच्छा प्रश्न पूछ है एक मिनिट मैं प्रश्न रिपीट कर देता हूँ उन्होंने कहा कि उत्राखंड की सरकार घाटे में चल रही है उत्राखंड के पास पैसा नहीं है इतना पैसा कहां से आएगा आपकी जांकारी के लिए बता दू जब दिल्ली में हमारी सरकार बनी थी दिल्ली सरकार भी घाटे में चला करती थी आज पांच साल के बाद दिल्ली सरकार नफे में चल रही है यह मैं नहीं कह रहा है C.A.G. की रिपोर्ट जो आई है पिछली वो कह रही है कि पूरे देश में अकेली एक ही सरकार है पूरे देश में दिल्ली सरकार जो की नफे में चल रही है बागी सारी सरकारे घाटे में चल रही है नमबर एक नमबर दो आज ये जो एलान किये गए है हम सारी कैलकुलेशन करके आए है सारी प्लानिंग करके आए हवा में नहीं कर रहे है बारा सो करोड रुपे का खर्चा आएगा टोटल उत्रा खंड का बजट पचास हजार करोड है पचास हजार करोड में से बारा सो करोड रुपे निकालना कोई मुश्किल बात नहीं है दिल्ली का बजट साथ हजार करोड है साथ हजार करोड में हमारी दिल्ली में बज़े बिजली की सबसेड़ी बाइस सो करोड रुपय आती है अगर हम साथ हजार करोड में से बाइस सो करोड निकाल लेते हैं दिल्ली में तो उत्रा खंड में से पचास हजार करोड में से हजार करोड तो निकाली लेंगे एक बात, दूसरी बात, आज आपके सामने गवर्नेंस के दो मॉडल हैं, आपको तै करना है कि आप कौन सा मॉडल चाहते हैं, एक मॉडल है इन दोनों पार्टियों का, इस मॉडल में सरकारें घाटे में चलती हैं, जमके भरष्टा चाहर होता है, स्कूल बरबाद हैं, अस्पताल बरबाद हैं, बिजली महेंगी हैं और पावर कट लगते हैं, दूसरा मॉडल है, नफे में बजट हैं, शांदार स्कूल बन रहे हैं, शांदार अस्पताल बन रहे हैं, बिजली मुफ्त हैं, और 24 गंटे बिजली हैं, आप तै कर लो आपको क आज मैं आपको वादा करके जा रहा हूं अगले पांच साल के अंदर किसी भी चीज के ओपर टेक्स नहीं बढ़ाया जाएगा आप से एक्स्ट्रा टेक्स नहीं लेंगे हम एक्स्ट्रा लोन नी लेंगे कहां से लाएंगे पैसा चोरी जोगेंगे ब्रस्ताचार रोकेंगे अच्छा रोक के अगर पैसा बचाएंगे और आपकी जेव में डालेंगे, आप तो खुशी होगे, अच्छी स्थिती होगी जी अगर अच्छा काम कर रहे हैं, अगर बिजली फ्री देंगे तो आप बताओ, आप वोट दोगे नहीं दोगे, सारे वोट देंगे, जिस जिसको अच्छे स्कूल चाहिए, जिस जिसको अच्छे हस्पताल चाहिए, जिस जिसको चौविस घंटे बिजली चाहिए, जिस जिसको फ्री बिजली चाहिए, जिस जिसको फ्री बिजली चाहिए, सब देंगे, एक नट वो काफी देर से बोल रहे हैं, एक उनको, कि अगर चोरी रोकने वाली पार्टी है तो हम तो चोरी करते नहीं हमारे बरस फंड तो आप इसे 10 रुपे लिया अब आप सो रुपे लेंगे इस बार आपसे भी सो रुपे लेंगे इनसे भी सो रुपे लेंगे जनता के चंदे से चलने वाली पार्टी और जनता के चंदे से चलेंगे सीम का फेस होगा बहुत जल्दी मैं उत्रा खंडाऊंगा और आपके सामने सीम का चेहरा एनाउंस करके जाऊंगा मैं आपसे सौ परसंट सहमत हुजी मेरे दिल के बहुत क्लोज विश है के वल मेरे नहीं मुझे लगता है आज अदमी परटी के हर वेक्टि के क्लोज विश है शिक्षा का विश है आज हमारे देश में दो तरह की शिक्षा विवस्था है एक पैसे वालों के लिए और एक गरीब के लिए गरीब अपने बच्चों को सरकारी स्कूल में भेजने के लिए मझबूर है मैं इसलिए मझबूर कह रहा हूँ कि वो भेजना नहीं चाहता क्यूंकर सरकारी स्कूलों के आलग बहुत खराब है, है की नहीं, जिसकी जेव में ठोड़ा सा पैसा आजाए वो एक वक्त की रोटी काट के अपने बच्चे को प्राइवेट स्कूल में बेज़ना चाहता है। और प्राइवेट स्कूलों में सारे स्कूल खराब नहीं है लेकिन प्राइवेट स्कूलों में कईयों त्र दिमका चार्ज इतने चार्ज लगा रखे आदमी बिचारा पिस जाता है दिल्ली में हमने दो काम करें एक तो सरकारी स्कूल इतने शामदार कर दिये कि अब बड़े बड़े अच्छे मिडल क्लास के लोग भी अपने बच्चों को प्राइवेट से निकाल निकाल के सरकारी में बर्ती करा रहे हैं भारत में 75 साल आजादी के हो गए कभी ऐसा नहीं हुआ कि किसी प्रदेश के अंदर सरकारी स्कूल इतने शामदार हुए हूँ मैं आप सारे मीडिया वालों को अमंत्रित करता हूँ आए मेरे स्कूल देखिए दिल्ली के अंदर आए हमारे स्कूल देखिए हाथ कंगन को आरसी क्या मैं अगर जूट बोलू तो आप आके देखो अपने दोस्तों को फोन करके पूछा और दूसरी चीज पान साल से दिल्ली के अंदर प्राइवेट स्कूलों को फीस नहीं बढ़ाने दी जिस स्कूल ने फीस बढ़ाने की हिम्मत की उस स्कूल को फीस कम केवल कम नहीं कराई बच्चों के पैसे वापस कराई हैं धेरो स्कूल ऐसे हैं जहांपे बच्चों के अकाउंट में पैसे वापस गए हैं तो इसी लिए आम आदमी पार्टी की सरकार बनवाई ये आपके पैसे वापस कराएंगे। स्कूल अच्छे कर दिये बस बाकी सारी नहीं करें। मैं आप से सबसे आपको अमंत्रित करता हूँ आप दिल्ली के किसी सरकार सरकारी स्कूल में चले जाओ दिल्ली सरकार के। और आप वहाँ पी फोटो खीच के मेरे को भेज देना अच्छा लगे या बुरा लगे। किसी भी सरकारी स्कूल में जाके आप देख लेना हूँ एक चीज बताओ आप एक चीज बताओ मान लो 100 रूपय का पेट्रूल है। मैं अभी एक्जیک 나서 नीं बोल रहा हूँ 100 रूपय में मान लो 20 रूपय तो लेती है स्टेट गवर्मन्त और 60 रूपय लेती है मान लो सेंट्रल गवर्मन्त कम किसको करने चाहिए सेंटर को कम एक मिनिट सुनो तो सही मेरी बात तो सुनो जितनी भी राज्य सरकारे है वो सारी राज्य सरकारे बिचारे छोटे से रेवेन्यू पे चलती है इतना सा तो रेवेन्यू है सेंटर बढ़ाती जा रही है बढ़ाती जा रहे है आप कहते हो state कम करें तो state चलेगा कैसे आपको demand करने चाहिए कि center कम करें center नहीं यह center जो इतनी tax पे tax tax international level पे तेल के दाम घटते जा रहे हैं और हमारी केंद्र सरकार tax बढ़ाती जा रहे हैं तो यह तो सही नहीं है last question पूरा प्लान बन रहा है अगले कुछ महीने के अंदर मैं दुबारा आपके बीक में आओंगा पर रोजगार के उपर कुछ ना कुछ आपके साथ साजा करें। जो लोग भी उत्राखंड का विकास चाते हैं। ऐसे लोग जो जो दूसरी पार्टियों में अपने आपको कुंठित महसूस कर रहे हैं। लोग आईए और आमाद्मी पार्टी जोइन केजिए। पार्फार दज्यवादी शुक्रियास। थैंक्यू दज्यवादी तुक्रियों में अाज़ग बीष्वाद पार्फार, पार्फार, जा्य eh